सेवा जोहार साथियों, मैं हूं Ajay Kumar gote और इस वीडियो में हम सब्जियों के नाम गोंडी भाषा में जानेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करें। तो सबसे पहला सब्जी का नाम है करेला, जिसे गोंडी भाषा में कारला कहते हैं। दूसरा सब्जी का नाम है अरबी, जिसे गोंडी भाषा में डांगुन माटी कहते हैं। अगली सब्जी का नाम है जिमीकंद, जिसे गोंडी भाषा में सुरुन माटी कहते हैं। अगला सब्जी का नाम है पपीता, जिसे गोंडी भाषा में पपई कहते हैं। अगली सब्जी का नाम है सेम, जिसे गोंडी भाषा में जाटा कहते हैं। हमारे अगले सब्जी का नाम है गौरफल्ली, जिसे गोंडी भाषा में गौर जाटा कहते हैं। अगली सब्जी का नाम है भिंडी, जिसे गोंडी भाषा में भेंडी कहते हैं। हमारे अगले सब्जी का नाम है मीठा करेला, जिसे गोंडी भाषा में केकसी कहते हैं। हमारे अगले सब्जी का नाम है बैगन, जिसे गोंडी भाषा में सापा या हापांग कहते हैं। दोस्तों, ये मक्का है, जिसे गोंडी भाषा में जोन्ना कहते हैं। वैसे तो ये सब्जी में नहीं गिना जाता है।
साथियों, इस सब्जी को फूल गोभी कहते हैं, जिसे गोंडी भाषा में पुंगार गोभी कहते हैं।
और पत्ता गोभी को आकी गोभी कहते हैं। अगले सब्जी का नाम है खीरा, जिसे गोंडी भाषा में खाकड़े कहते हैं। हमारे अगली सब्जी को लौकी के नाम से जानते हैं। इसे गोंडी भाषा में परास कहते हैं। अगला सब्जी है हमारा कद्दू, जिसे गोंडी भाषा में कोमोड कहते हैं। दोस्तों, ये जो आप लाल लाल देख रहे हैं, ये टमाटर है, जिसे गोंडी भाषा में भेदरे कहते हैं। अगला जो सब्जी का नाम है वो है प्याज, जिसे गोंडी भाषा में उल्ली कहते हैं और उसका जो भाजी होता है उसे उल्ली पाला कहते हैं। अगला सब्जी है हमारा धनिया, जिसे गोंडी भाषा में सम्मार कहते हैं। साथियों, इस सब्जी को हिंदी में गलका कहते हैं और गोंडी में डोड़केला कहते हैं। हमारे अगले सब्जी का नाम है लहसुन, जिसे गोंडी भाषा में लसंद कहते हैं और इसका जो भाजी होता है उसे लहसुन पाला कहते हैं। दोस्तों, इस सब्जी को मूली कहते हैं।
जिसे गोंडी भाषा में मुला माटी कहते हैं और इसका जो हरी पत्तियाँ होती हैं उसे मूला आकी या मूला पाला कहते हैं। अगला सब्जी है हमारा आलू, जिसे गोंडी भाषा में अलुंग कहते हैं। साथियों, इस लाल लाल दिखने वाले भाजी को लाल भाजी कहते हैं, लेकिन इसे गोंडी भाषा में रेंगल पाला कहते हैं। अगला सब्जी है हमारा बरबट्टी, जिसे गोंडी भाषा में चनई कहते हैं। साथियों, इस फोटो में जो आप देख रहे हैं इसे जरी भाजी कहते हैं, जिसे गोंडी भाषा में ढेकरा पाला कहते हैं। साथियों, इस सब्जी को वैसे तो हिंदी में क्या कहते हैं नहीं पता, पर छत्तीसगढ़ी में बोहाड़ कहते हैं और इसे गोंडी भाषा में सेलटे भाजी कहते हैं। साथियों, इस सब्जी का भी नाम हिंदी में मुझे पता नहीं, लेकिन गोंडी में चेच भाजी कहते हैं। साथियों, इमली वैसे तो ये सब्जी बनाने के काम नहीं आती, पर सब्जी में डाली जाती है खटाई के लिए। इसे गोंडी भाषा में हित्ता कहते हैं। साथियों, मुझे पता नहीं कि आपने कभी आम की सब्जी खाई है या नहीं, पर आम की सब्जी को गोंडी भाषा में मरका चकना कहते हैं। साथियों, इसे छत्तीसगढ़ी में चरोटा भाजी कहते हैं और इसे गोंडी भाषा में चोरोटा पाला कहते हैं। साथियों, ये है करील, जिसे इंग्लिश में बैम्बू कहते हैं और इसे गोंडी भाषा में कर्क कहते हैं। अगली सब्जी का नाम है मशरूम, जिसे गोंडी भाषा में सातिया कहते हैं। स्वाद इसका बहुत अच्छा है दोस्तों, एक बार ज़रूर खा के देखिए। हमारे अगली सब्जी को गोंडी भाषा में कुंदरू कहते हैं। साथियों, इस सब्जी को हिंदी और छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं मैं नहीं जानता, अगर आप जानते होंगे तो मुझे ज़रूर बताएं।
साथियों, आप अपने सुझाव मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अपने साथियों के साथ शेयर करें।